Friends, please like, share and subscribe my channel. Thank you so much.
Hello my all lovely students, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे हैं, स्टडी भी बहुत अच्छे से कर रहे हैं। माय डियर चिल्ड्रेन, आज है क्लास science की, science का लेक्चर है, ये है क्लास वन का, ठीक है, Chapter-4। थ्री चैप्टर हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है, कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे Chapter-4, ठीक है। अगर आप लोगों ने वीडियोस नहीं देखे हैं पहले के तो उस वीडियोस को जाके आप लोग ज़रूर देख लीजिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग। इसके पहले हमने पढ़ा है animals के बारे में, प्लांट्स के बारे में, ठीक है, तो उसे आप लोग देख लीजिए। और आज हम पढ़ेंगे food and home of animals, यानी भोजन और जानवरों का घर, ठीक है। इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे, क्योंकि भोजन को, अ, जानवरों को भी भोजन की आवश्यकता होती है, जानवरों को भी घर चाहिए होता है रहने के लिए, ठीक है। और बच्चों, अगर चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और सबसे पहले क्लास आप लोग ज्वाइन करें, ठीक है बच्चों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं lecture. All animals need food to live and grow. सभी जानवरों को भोजन की आवश्यकता होती है, food नीड, food की ज़रूरत होती है जीवित रहने के लिए और ग्रो करने के लिए, ठीक है। They also need a shelter to protect themselves from bad weather and other animals. जानवरों को भी शरण, शेल्टर मतलब क्या होता है, शरण स्थल, ठीक है, यानी उनको रहने के लिए स्थान चाहिए होता है, रहने के लिए घर चाहिए होता है, जगह चाहिए होती है जहाँ पे वो खुद को सुरक्षित रख सकें बैड वेदर से, यानी जो खराब मौसम होता है उससे खुद को सुरक्षित रख सकें और अन्य जो जानवर हैं उनसे भी खुद को वो सेफ रख सकें, ठीक है। Animals eat different kinds of food. जानवर अलग-अलग तरीके के भोजन करते हैं, ठीक है, अलग-अलग तरीके का भोजन खाते हैं। They move from one place to another in search of food and shelter. जानवर एक जगह से दूसरे जगह पे जाते रहते हैं, घूमते रहते हैं भोजन की तलाश में और शेल्टर यानी घर की तलाश में, स्थान की तलाश में, जहाँ पे वो खुद को सुरक्षित रख सकें, सुरक्षित जहाँ पे रह सकें, ठीक है। Let us learn about different animal and their eating habit. आइए जानते हैं अलग-अलग जानवरों की अलग-अलग ईटिंग हैबिट, यानी खाने की जो अल-, हैबिट है उसके बारे में जानेंगे। डिफरेंट डिफरेंट जानवरों की जो ईटिंग हैबिट्स होती है वो अलग होती है, ठीक है। तो आइए जानते हैं।
सबसे पहला है food फॉर animals, जानवरों के लिए भोजन, ठीक है। Different animals eat different types of food. अलग-अलग तरीके के जानवर अलग-अलग तरीके का भोजन खाते हैं, ठीक है। सम animals ईट ग्रास, कुछ जानवर घास खाते हैं, लीव्स खाते हैं, स्टेम्स यानी तना खाते हैं, एंड फ्रूट्स ऑफ प्लांट्स, पौधे का ग्रास। कुछ जानवर क्या होता है, ग्रास, घास खाते हैं, कुछ जानवर पौधे की पत्तियां, कुछ स्टेम्स यानी उसका जो तना होता है उसको भी खा जाते हैं, कुछ जानवर उसके फ्रूट्स को खाते हैं, ठीक है। प्लांट ईटर, सबसे पहले देखेंगे हम जो प्लांट ईटर्स हैं, यानी जो animals पौधे खाते हैं, यानी जो पौधे की पत्तियां खाते हैं, स्टेम्स खाते हैं, ग्रास खाते हैं, ये सब क्या है, प्लांट ईटर्स हैं, ठीक है। Some animals like cow, goat, deer and horse eat only grass and leaves. यानी पिक्चर देखिए आप लोग, काउ, गोट, डियर, हॉर्स, ये क्या है, ये पत्तियां खाते हैं और घास खाते हैं, ठीक है, इसलिए इन्हें हम कहते हैं प्लांट ईटर्स, ठीक है, पौधे खाने वाले जानवर, ठीक है बच्चों। अब देखते हैं ग्रेन ईटर्स। ग्रेन मतलब क्या होता है, अनाज। ईटर्स मतलब खाना, ग्रेन ईटर्स, अनाज को खाने वाले को हम क्या कहेंगे, ग्रेन ईटर्स। यहाँ पे पिक्चर देख लीजिए आप लोग, ये है माउस, स्पैरो, हेन, ये क्या है, ग्रेन खा रहे हैं ना। चलिए देखते हैं। Some animal like mouse, pigeon, sparrow, parrot and hen eat grains. ये जो जानवर हैं ये क्या है, ग्रेन्स खाते हैं यानी अनाज खाते हैं। They are called grain eaters, यानी जो अनाज खाते हैं उन्हें ग्रेन ईटर्स कहते हैं, जो प्लांट्स खाते हैं उन्हें प्लांट ईटर्स कहते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं इंसेक्ट ईटर्स, यानी कीड़े मकोड़ों को खाने वाले, यानी छोटे इंसेक्ट। इंसेक्ट क्या होता है, प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, इंसेक्ट एनिमल क्या होते हैं, जो छोटे जानवर होते हैं उन्हें कहते हैं इंसेक्ट, ठीक है। इंसेक्ट यानी कीड़े मकोड़े। इंसेक्ट ईटर यानी जो इंसेक्ट छोटे जानवरों को खा जाते हैं उस animals को हम कहते हैं इंसेक्ट ईटर्स, ठीक है बच्चों। Some animals like spider, lizard and chameleon eat insect and worms. जो ये जानवर है, स्पाइडर हो गई, देखिए जैसे स्पाइडर है, लिजार्ड है, देखिए यहाँ देखो आप लोग, लिजार्ड यानी छिपकली ने इस कीड़े को कैसे खा रही है ना। छिपकली आपके वॉल पे भी नजर आती है जब लाइट जलती है, जो छोटे छोटे इंसेक्ट होते हैं उसको खा जाती है, ठीक है। ये है गिरगिट, ये भी देखिए यहाँ पे छोटे जानवर को कैसे खा रहा है, ठीक है। तो ऐसे जानवरों को हम क्या कहते हैं, इंसेक्ट ईटर्स। यानी ये जो स्पाइडर है, लिजार्ड है और ये कैमेलियन है, ये क्या है, इंसेक्ट ईटर्स हैं, यानी छोटे जानवरों को खाने वाले जानवर, ठीक है।
अब देखेंगे फ्लेश ईटर्स, यानी फ्लेश मतलब मांस खाने वाले जानवर, ठीक है। Some animals like tiger, hawk, snake, wolf and lion. Hawk मतलब क्या होता है? बाज, ठीक है। ये जो जानवर हैं जैसे टाइगर हो गया, हॉक हो गया, स्नेक हो गया, वुल्फ हो गया, लायन हो गया, ये अन्य जानवरों के मांस खाते हैं, ठीक है। जो अदर animals होते हैं उनका फ्लेश खाते हैं, फ्लेश यानी मांस, ठीक है। They are called flesh eater, इसलिए हम इन्हें कहते हैं फ्लेश ईटर, मांस खाने वाला जानवर। इनकी पिक्चर भी देख लेते हैं। सी, ये क्या है? बाज है, स्नेक है, लॉयन है। ये लॉयन देखिए, लॉयन कैसे इसको मार के खाने जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे स्नेक भी मेढक को पकड़ा हुआ है, है ना, देखा आप लोगों ने। तो ऐसे जानवरों को हम क्या कहते हैं? बाज ने भी पकड़ा हुआ है जानवर को। ये क्या करते हैं? दूसरे जानवरों के फ्लेश यानी मांस को खा जाते हैं, इन्हें कहते हैं फ्लेश ईटर्स, ठीक है। फैक्टरपीडिया में देखते हैं, a peacock eats seeds, tender leaves of plants, garden lizards, snake and insect. Peacock यानी जो मोर होता है वो खाता है क्या? सीड्स खाता है, tender leaves of plants and garden lizards, जो गार्डन में जो लिजार्ड्स होते हैं उनको खा जाता है, स्नेक को खाता है और इंसेक्ट छोटे जानवरों को भी खाता है पिकॉक, ठीक है। पिकॉक यानी मोर, मोर, ठीक है। आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया? नहीं, कंप्लीट नहीं हो गया। हैप्पी हो गए ना आप लोग, चैप्टर कंप्लीट हो गया तो? नहीं हुआ है कंप्लीट। अभी तक हमने देखा कि जानवरों के टाइप्स क्या हैं, कौन से जानवर किस टाइप के हैं, क्या खाते हैं, उनकी ईटिंग हैबिट्स। अभी हम पढ़ रहे थे अलग-अलग जानवरों की अलग-अलग ईटिंग हैबिट्स, ठीक है। अब हम देखेंगे शेल्टर फॉर animals. अब तक हमने जानवरों की ईटिंग हैबिट देखा, अब हम ये भी तो अब ये देखेंगे कि कौन से जानवर कहाँ रहते हैं, वो अपने आप को कैसे सेफ रखते हैं, अलग-अलग जानवरों के रहने का स्थान क्या है, ठीक है। जैसे हम मकान में रहते हैं, घर बना के रहते हैं, वैसे ही अलग-अलग जो जानवर, जो जानवर होते हैं, हर जानवर का अपना एक घर होता है, अपना एक स्थान होता है जिसमें वो खुद को सुरक्षित रखते हैं, ठीक है। Different animals take later sorry take shelter at different places. अलग-अलग जानवर अलग-अलग जगह पे रहते हैं या अलग-अलग जगह पे, अ, अपना स्थान जो होता है अलग-अलग जगह पे बनाते हैं, अलग-अलग टाइप के प्लेसेस में रहते हैं, ठीक है। Some animals live on land, कुछ जानवर धरती पे रहते हैं। Cow, goat and sheep live on farms. Cow हो गया, गोट हो गया, सीप हो गया, ये किस में रहते हैं? फार्म्स में रहते हैं।
काऊ का, काऊ के लिए अपना एक अलग घर होता है ना, तो उसे फार्म्स कहते हैं। Dog, cat and rabbit live on our house. Doggy हो गया, कैट हो गया और रैबिट हो गया, ये हमारे घर में रहते हैं, ठीक है। Lion, tiger and zebra lives on forest. Lion, tiger और जेब्रा ये कहाँ रहते हैं? जंगल में रहते हैं। एक चीज़ और बच्चों, ये जो डॉग है, कैट है, रैबिट है, ऐसा नहीं कि हमारे घर में ही रहते हैं, ये धरती पे, लैंड पे रहते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं। Elephant and giraffe take shelter under the shape of a tree. Elephant and और जिराफ, यानी एलिफेंट और जिराफ कहाँ पे स्थान, कहाँ पे अपना स्थान ग्रहण करते हैं? किसी पेड़ के छाए में रहते हैं, ठीक है। हाथी हो गया या जिराफ हो गया, ये किसी पेड़ के छाए में अपने आप को रखते हैं, सुरक्षित रहते हैं। जैसे यहाँ पे पिक्चर भी होगा, हाँ देखिए यहाँ पे जिराफ है, यहाँ पे एलिफेंट है, ये पेड़ के छाए में है, ठीक है। यानी इनके रहने का जो स्थान है वो क्या है? पेड़ की छांव, ठीक है। Monkey and squirrel live on trees. Monkey और स्क्वायरल किस पे रहती हैं? स्क्वायरल यानी गिलहरी, मंकी यानी बंदर। ये देखिए मंकी और गिलहरी किस पे है? पेड़ पे, ठीक है। मंकी एंड स्क्वायरल पेड़ पे रहते हैं। Birds make nest on trees on old buildings. जो चिड़िया होती है वो पेड़ पे अपना नेस्ट यानी अपना घोंसला पेड़ पे बनाती है। यहाँ पे देखिए चिड़िया ने बना रखा है ना, ये इसका घोंसला है, ठीक है। अपना नेस्ट पेड़ पे भी बनाती है, जो ओल्ड बिल्डिंग्स होती हैं उसमें भी चिड़िया अपना घोंसला बनाती है, ठीक है। आप लोग देखते होंगे घरों में भी जो ऊपर झरोखे टाइप को जो होता है, रोशनदान जिसे कहते हैं, उसमें भी चिड़िया क्या करती है, उसमें चिड़िया अपना घोंसला बना लेती है, है ना। तो हमने देखा ये जानवरों का स्थान। Some animals live in natural homes. कुछ जानवरों का प्राकृतिक हाउस, प्राकृतिक घर होता है। प्राकृतिक घर क्या है, नेचुरल होम क्या है, देखते हैं। Lion lives in den. Lion जो है यानी लॉयन किसमें रहता है? डेन में, यानी मांद में, गुफा। Bear lives in cave. अब बियर किसमें रहता है? गुफा में रहता है। और लॉयन किसमें रहता है? मांद, ठीक है। Elephant do not live at any particular place, they keep roaming in the forest. Factopedia में क्या है, जो एलिफेंट है ये किसी एक पर्टिकुलर प्लेस पे नहीं रहता है, ये इधर उधर घूमता रहता है अलग जंगल में, ठीक है। क्योंकि एलिफेंट कहाँ रहता है? एलिफेंट और जिराफ पेड़ के छाए में रहते हैं, तो एलिफेंट का कोई पर्टिकुलर फिक्स जगह नहीं है, वो कहीं भी पेड़ के छाए में रहता है, जंगल में इधर उधर घूमता रहता है, ठीक है।
अब देखते हैं some animals make their own homes. कुछ जानवर अपना खुद घर बनाते हैं। Snake makes hole in the ground. Snake यानी सांप जो होते हैं वो होल यानी बिल बनाते हैं ज़मीन में, ठीक है। यहाँ पे पिक्चर में आप लोग देखिए, ये सांप जो है ये ज़मीन में से बिल से निकल रहा है ना। ये जो जानवर हैं ये अपना होम खुद बनाते हैं, ठीक है। Rabbit digs burrow in the ground. Rabbit भी, यानी ये जो रैबिट यानी जो खरगोश है, खरगोश भी ज़मीन में अपना क्या करता है, ब्यूरो एक अपने अपना एक गुफा टाइप एक, एक ज़मीन के अंदर ही खोदता है, ठीक है। एक गुफा टाइप एक बिल टाइप बना के उसमें रहता है। स्पाइडर स्पाइंस वेब, मकड़ी का आप लोग को पता है स्पाइडर जाला बना के रहती है। Honey bees make bee hive, honey bees यानी जो मधुमक्खी होती है वो अपना एक छत्ता बनाती है जिसे कहते हैं मधुमक्खी का छत्ता, वो उस पर रहती है, पेड़ के ऊपर बनाती है, घरों घर कहीं वॉल वगैरह है, कहीं कॉर्नर में उनको जहाँ पे कोई नज़र नहीं आता वहाँ पे भी बना लेती है बी हाइव, ठीक है। तो हमने देखा कि अल, कुछ जानवर अपना घर खुद से बनाते हैं, ठीक है, ये हमने पढ़ लिया। Some animal like fish, octopus and sea horse live in और नियर वाटर। कुछ जानवर जैसे फिश, यहाँ पे देखिए फिश की पिक्चर है, जैसे फिश, ऑक्टोपस ये रहा, एंड सी हॉर्स ये है सी हॉर्स, ठीक है। ये पानी के पास रहते हैं, नियर वाटर, वाटर के पास रहते हैं। देखिए पानी के किनारे है ना ये सब, यानी ये पानी में रहते हैं, पानी के पास रहते हैं। मछली कहाँ रहती है, पानी में रहती है ना। तो ये जो जानवर है, फिश है, ऑक्टोपस है, सी हॉर्स है, ये किस में रहते हैं, पानी में रहते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कुछ और जानवर के बारे में। Some animals live both on land and in water. कुछ जानवर ज़मीन पे भी रहते हैं और पानी में भी रहते हैं, जैसे फ्रॉग, यहाँ पे है देखिए फ्रॉग की पिक्चर, टर्टल यानी कछुआ, क्रोकोडाइल यानी मगरमच्छ। ये किस पे, धरती पे भी रह सकता है और वाटर में भी रह सकता है, ठीक है बच्चों। तो हमने देखा अलग-अलग जानवर अलग-अलग जगह पे रहते हैं, जानवरों की ईटिंग हैबिट्स क्या है, अलग-अलग जानवरों का फूड क्या है, हमने सब बहुत ही अच्छे से पढ़ा। अगर आप लोगों अब रिवीजन कर लेते हैं सबसे पहले, उसके बाद बात करते हैं। फर्स्ट है, ये पूरे चैप्टर में हमने क्या पढ़ा, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो यहाँ पे हम देखेंगे। Animals need a shelter to protect themselves from bad weather and other animals. जानवरों को आवश्यकता होती है एक शरण स्थान की, एक प्लेस की, जहाँ पे वो खुद को बैड वेदर से और जो जंगली जानवर है उससे खुद को सुरक्षित रख सकें, ठीक है।
Animals like cow, goat, deer and horse eat only grass and leaves. Cow, goat, deer, horse ये ओनली ग्रास और पत्तियों को खाते हैं, ठीक है। Animals eating insect and worms are called insect eaters. जो जानवर इंसेक्ट को खाते हैं, वॉर्म्स को खाते हैं, उसे हम कहते हैं इंसेक्ट ईटर, ठीक है। Birds make nest on trees and old buildings. जो चिड़िया होती हैं, जो बर्ड्स होती हैं, वो अपना घोंसला पेड़ पे बनाती हैं और जो पुरानी बिल्डिंग्स होती हैं उसमें भी बनाती हैं, ठीक है। अब देखते हैं snake make hole in the ground. और जो स्नेक होता है यानी जो सर्प होता है वो जमीन में अपना बिल बना के उसमें रहता है, ठीक है बच्चों। तो हमने पूरा चैप्टर, सॉरी, हमने पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। इस चैप्टर में अगर आप लोगों को कहीं कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों को आंसर करूंगी। और माय डियर चिल्ड्रेन, इस वीडियो को आप लोग कम से कम दो बार ज़रूर देखिएगा, आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगी। और अग-, आप लोगों की कंप्यूटर की क्लास यानी क्लास वन की कंप्यूटर की क्लास ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिया है, आपको डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा। आप प्लेलिस्ट में जाके अपनी कंप्यूटर की क्लास भी अटेंड करिए और आपके क्लास वन की science का भी प्लेलिस्ट में आप अपनी science की भी जो वीडियोज़ हैं उसे भी आप लोग ज़रूर देख लीजिए। आज फोर चैप्टर कंप्लीट हो गया। डेली आप लोगों की, अ, science के जब एक एक चैप्टर आपको डेली में पढ़ाऊंगी तो डेली आपको एक वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टीन टू सिक्सटीन मिनट का या ट्वेंटी मिनट का वीडियोज़ होगा, उसे आप लोग देख लीजिए आराम से। घर पे बैठ के आराम से पढ़ाई करिए, घर वा-, मम्मी पापा को परेशान मत करिए, ठीक है। Thank you so much for listening me. Be happy, stay healthy, bye bye, have a good day. And हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ठीक है। Bye bye.